नमस्कार साथियों, आज हम जिस टॉपिक पे बात करने जा रहे हैं ये मीडिया लाइन में रिपोर्टरों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहता है। मीडिया लाइन में रिपोर्टर आते ही सबसे पहले यह सोचता है कि उसको क्या-क्या अधिकार मिले होते हैं, उसको किस-किस तरीके से काम करना चाहिए और उसको कौन से रूल्स को फॉलो करना चाहिए या उनको गवर्नमेंट की तरफ से क्या सपोर्ट मिला रहता है, इसके बारे में वह ज़रूर सोचता है। उसको हमेशा ये सताता है कि अगर मैं कोई रिपोर्टिंग करता हूँ या कोई भी कार्य करता हूँ, कहीं उससे गलत समाज पे या कहीं गवर्नमेंट का कोई नुकसान ना हो जाए, प्रशासन से मुझे कोई दिक्कत ना हो जाए, यह वह ज़रूर सोचता है। इन सभी को ध्यान देते हुए एक अच्छा रिपोर्टर, एक मीडिया पर्सन वह अच्छी तरीके से रिपोर्टिंग करता है। रिपोर्टिंग करते समय कुछ चीज़ों को हमें बहुत ध्यान देना होता है, कुछ बातों को हमें बहुत सोच समझ के चलना होता है, कुछ चीज़ों को हमें साथ लेके चलना होता है, जिन्हें हम मीडिया का एक weapon भी कह सकते हैं। मीडिया के रिपोर्टरों के weapon. weapon क्या है? एक आपका एक समझ लीजिए कि आपका एक हथियार है, जिस तरह से जिससे के बिना आप रिपोर्टिंग लाइन में आप नहीं जा सकते। अगर आप रिपोर्टर बनना चाहते हैं या आप, आप रिपोर्टिंग लाइन में हैं तो आपको इन चार बातों का बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। आज हम चार टॉपिकों पे बात करेंगे कि ऐसे क्या चार टॉपिक हैं जिन बातों पे आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना है, जिससे कि आप रिपोर्टिंग लाइन में जाते हैं तो आपको कभी भी कोई दिक्कत ना आए। नमस्कार साथियों, आप देख रहे हैं Pragati Media. आज हम जिन चार टॉपिक पर बात करने जा रहे हैं ये मीडिया लाइन में रिपोर्टरों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी हैं। तो सबसे पहले दोस्तों आता है media mic. Media mic reporter के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है। एक आपको जब जो भी आपको मान्यता प्राप्त मीडिया आपको एक प्रेस आईडी कार्ड प्रोवाइड कराती है, प्रेस आईडी कार्ड की एक अपनी अलग वैल्यू है। आप अगर रिपोर्टिंग करने जा रहे हैं, अधिकारी आपसे पूछते हैं या आप किसी पर्सनल यूज के जा रहे हैं, तो वहाँ पे आपको कई जगह पे आपको प्रेस आईडी कार्ड है वो आपको यूजुअल हो जाता है। लेकिन आप अगर मीडिया लाइन में अगर रिपोर्टिंग के पर्पज से जा रहे हैं तो आपका सबसे पहला weapon जो होता है वो होता है आपका मीडिया माइक। मीडिया माइक आपके लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी रहता है। अगर आप सपोज आप अगर मीडिया माइक अगर रिपोर्टिंग कर रहे हैं, अगर बाहर जाते हैं, अगर आपको कहीं वीडियो मिलती है या कहीं घटना दुर्घटना हो रही है, अगर आप वहाँ पे मीडिया माइक के द्वारा रिपोर्टिंग करते हैं तो वहाँ पे सबसे पहली बात कि दस लोग देखेंगे कि आप एक रिपोर्टर हो। दूसरी बात, आप अपनी बात को बहुत अच्छे से कह सकते हैं एक माइक के द्वारा या आप एक वीडियो के माध्यम से बहुत अच्छे से आप सामने वाले को प्रेजेंट कर सकते हैं। तीसरी बात कि आज के समय में ज़्यादातर लोग पढ़ने से ज़्यादा लोग देखना और समझना ज़्यादा उचित समझते हैं, तो आप लोग वीडियो, वीडियो के माध्यम से सामने वाले को बहुत अच्छे से समझा सकते हैं, ये भी आपके लिए बहुत अच्छा रहता है। चौथी बात कि मीडिया माइक से आपकी एक पहचान बनती है। अगर आप प्रेस आईडी कार्ड भी नहीं ले जाते हैं, अगर आपके पास मीडिया माइक है तो सामने वाले को पता चलता है कि आप एक मीडिया पर्सन हैं और आपको कहीं भी किसी भी तरह की प्रशासन की तरफ से हमेशा आपको सपोर्ट ही मिलता है।
तो आइए दोस्तों, अब हम दूसरी टॉपिक पे बात करते हैं। ये टॉपिक बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और हर किसी के हर किसी को इस टॉपिक पे बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। सबसे इम्पोर्टेंट टॉपिक होता है मीडिया रिपोर्टर के लिए, वो होता है सेल्फ कॉन्फिडेंस। अगर आपको अपने अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास नहीं है, अगर आपको ये लगता है कि भैया मैं रिपोर्टिंग नहीं कर सकता, तो आप रिपोर्टिंग नहीं कर सकते। अगर आपको लगता है कि मैं यह कार्य नहीं कर सकता, तो चाहे दुनिया की कोई भी ताकत आ जाए, आपसे वह कार्य नहीं करा सकती। तो आपको ये सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इन बातों को आपको बहुत ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। हमने कई बार ऐसे देखा है कि हमारे पास में कई लोग ऐसे आते हैं, हमको कहते हैं कि सर आप हमें एक ट्रेनिंग दीजिए, आप हमें बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग दीजिए। देखिए, हम अगर कितने भी ट्रेनिंग दे दें या हमारे जो भी सीनियर्स हैं अगर आपको कितनी भी ट्रेनिंग दे दें, लेकिन जब तक आप अपनी इच्छा नहीं रखेंगे, जब तक आप एक अच्छे रिपोर्टर नहीं बन सकते हैं। हमारे Pragati Media के ऐसे ऐसे लोग हैं जो ऐसे ऐसे रिपोर्टिंग कर रहे हैं, जो जिनका मीडिया लाइन से आ, कोई उन्होंने ज़्यादा रिपोर्टिंग नहीं की थी और आज उनको बहुत अच्छे रिपोर्टर लेवल पे है। उनकी खबरें पॉलिटिशियन तक, बड़े-बड़े पॉलिटिशियन तक भी उनकी खबरें जाती हैं और आज उन्होंने अपने एरिया में एक अपनी अच्छी मीडिया के द्वारा पहचान, Pragati Media के द्वारा अपनी पहचान की हुई है। तो आपके अंदर एक सेल्फ कॉन्फिडेंस बहुत अच्छा होना चाहिए। उसके लिए आपको कुछ बातों को ध्यान देना चाहिए। सबसे पहली बात कि अगर आप कोई रिपोर्टिंग करने जा रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि रिपोर्टिंग की पूरी जानकारी क्या है। पूरी जानकारी का मतलब है कि मैंने इसके बारे में पहले भी आपको बता चुका हूँ। इससे पहले की जो वीडियो है फुल, आप उसमें पोर्टल पर खबर कैसे लगाते हैं उसके उसमें आप समझ सकते हैं कि पूरी जानकारी खबर की किस तरह से लेते हैं। आप पहले पूरी जानकारी लें। दूसरी बात, आप हर टॉपिक को, अगर आप किसी का इंटरव्यू लेने जा रहे हैं तो आप टॉपिक पहले ही क्लियर करके चले कि आपको किस किस टॉपिक पे आपको बात रखनी है। तीसरी बात कि आपको अपने अंदर ये रखना है कि मैं सही हूँ और मैं जो भी रिपोर्टिंग कर रहा हूँ मैं सही कर रहा हूँ, मैं कोई गलत काम नहीं कर रहा हूँ और मेरे पास में जो भी है वो मेरे हक है, मेरा अधिकार है, मेरे पास में हर चीज़ का प्रमाण है, तो मेरे को अच्छे से प्रेजेंट होना है समाज के सामने और एक अच्छे से रिपोर्टिंग करनी है। ये आपके अंदर सेल्फ कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है मीडिया लाइन में। तीसरी बात आ जाती है आ, आपके रिपोर्टिंग के रूल्स। आप कई बार देखा है कि हमें आ, लोगों के रिपोर्टिंग के रूल्स नहीं पता होता है। कई बार लोग रिपोर्टिंग करते हैं लेकिन उनको तरीके जो होता है वो तरीका नहीं पता होता है। कई बार लोगों को देखा है कि अगर माइक से रिपोर्टिंग करते हैं तो तेज तेज चिल्लाते हैं, सामने वाले पे गुस्सा कर देते हैं, सामने वाले पे चढ़ जाते हैं या सामने वाले को ही डराते हैं, या दूसरी पार्टी का अगर किसी पॉलिटिशियन के बारे में बोल रहे हैं तो उसके बारे में खुद ही अपना मत देने लग जाते हैं, भैया वो गलत है, गलत है, गलत है, और या फिर प्रशासन से ही लड़ जाते हैं, या कई बार देखा है कि लोगों के बीच में डिस्टर्ब करते हैं। तो आपको ये थोड़ी सी बातों को एक, एक सेंस ऑफ ह्यूमर भी आपको अपना थोड़ा सा देख ध्यान भी देना है कि आपको रिपोर्टिंग के समय आपको किन चीज़ों का ध्यान रखना है कि सबसे पहली चीज़ है कि माइक और जो कैमरा रहता है आपका, चाहे मोबाइल हो, वो बिल्कुल सेंटर में रहे और आप एक अच्छी सी रिपोर्टिंग करें। कई बार हमने देखा है कि रिपोर्टर और कहीं बोल रहा है, कैमरा और कहीं चल रहा है, तो इन चीज़ों का थोड़ा सा ध्यान दें कि अगर आप सामने कैमरे के सामने बोलेंगे तो उससे सामने वाले को अच्छा भी लगेगा, सुनने में भी अच्छा लगेगा और देखने में भी अच्छा लगेगा। तो आपके अंदर रिपोर्टिंग के रूल्स हैं वो कुछ आपको फॉलो करने चाहिए। और जैसे आप अगर रिपोर्टिंग करने जाते हैं तो अगर आप कहीं कहीं दूसरा कोई रिपोर्टर है तो बीच में ना उसे आप पुलिस से बाइट ले लें या साइड में कहीं माइक लगा दें, उससे कह दें भैया आप हमारा माइक ले लीजिए। आप थोड़ा सा अपना मतलब आप एक समझौता रखें, आप कहीं भी कोई ऐसी चीज़ ना करें जिससे कि प्रशासन या और मीडिया पर्सन है उनको किसी भी तरह से कोई भी दिक्कत आए। और सेकंड चीज़ है कि रिपोर्टिंग रूल्स में आप प्रशासन का फॉलो ज़रूर करें। अगर पीआरओ ऑफिस जो आपका सूचना विभाग कार्यालय होता है वो आपको जो भी निर्देश देता है, वो आपको जो भी आज्ञा, जो भी आपको ऑर्डर देता है, आप उनको फॉलो करें। और आपका जो प्रशासन आपको जो भी गाइडलाइंस देता है उसको आप फॉलो करें। और आप जिस मीडिया के साथ में ज्वाइन है आप उसको पहले बता भी सकते हैं कि आपको किस तरह से रिपोर्टिंग किस जगह पे करनी है, वो भी आपको गाइडलाइन देंगे, उनको आप ज़रूर फॉलो करें। सबसे चौथी बात आ जाती है आपके अधिकार। देखिए, आप अगर रिपोर्टर हैं, अगर आप मीडिया लाइन में हैं, अगर आप सही हैं, मतलब यूट्यूबर नहीं है, एक मीडिया रिपोर्टर की बात कर रहा हूँ मैं यहाँ पर। अगर आप रिपोर्टर हैं, मीडिया लाइन में हैं, तो आपको ये भी पता होना चाहिए कि आपके अधिकार क्या हैं। आपको ये भी पता होना चाहिए कि आप आप क्या-क्या काम कर सकते हैं, आपको किस-किस तरह के हक मिले होते हैं। अधिकार पाना बहुत ज़रूरी है और अधिकार मीडिया रिपोर्टर के होना बहुत ज़रूरी है। उससे क्या आता है कि हमें हमारे अधिकार पता होते हैं तो हमारे अंदर एक सेल्फ एक कॉन्फिडेंस आता है कि हम भैया हमें सरकार की तरफ से या प्रशासन की तरफ से भी सपोर्ट मिल रहा है, तो ये भी रहता है। दूसरी बात, आपको रिपोर्टिंग करने में भी अच्छा मिलता है और आपको पता है होता है कि अगर मैं ये कार्य कर रहा हूँ तो मेरे को प्रशासन की तरफ से ये अधिकार मिलेंगे। अधिकारियों की बात करें तो मैं आपको कोई गवर्नमेंट और जो पुलिस के अधिकार होते हैं मैं उनके बारे में नहीं बात करूंगा क्योंकि यह वीडियो बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाएगी। बस आपसे छोटी सी बात करूंगा कि आपको ये पता होना चाहिए कि मैं सही हूँ ये गलत हूँ। अगर आपको सही हो तो आप सही रिपोर्टिंग करें और उसको एक अच्छा रिपोर्टर बनने की कोशिश करें। और दूसरी बात है कि आपको पता है कि मेरे को अगर रिपोर्टिंग करनी है, मुझे रिपोर्टर के लिए कहाँ कहाँ मैं जा सकता हूँ, कहाँ कहाँ मैं नहीं जा सकता, प्रशासन की कहाँ पे अनुमति है, कहाँ अनुमति नहीं है, इसके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। ये आपके अधिकार यहाँ पे बने रहते हैं। तो आज हमने बात की है मीडिया के बारे में, आपके सेल्फ कॉन्फिडेंस के बारे में और आपके रिपोर्टिंग रूल्स के बारे में और आपके अधिकारों के बारे में। तो दोस्तों, अगर आपको इसमें से कोई भी बात समझ में नहीं आती है या आपको लगता है कि कोई बात आपको ऐसा कोई टॉपिक है, अगर आप रिपोर्टिंग करने जाते हैं या pragati Media के रिपोर्टर हैं या pragati Media में किसी भी तरह से आप कार्य करते हैं, अगर आप किसी भी क्षेत्र में जो हमारी ब्रांचेस हैं अगर आप वहाँ पे हैं, अगर आपको किसी भी तरह की कोई दिक्कत आ रही है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं।
हमारे जितना भी प्रयास रहेगा हम आपको पूरा सपोर्ट करेंगे। और आपसे मैं एक ही बात कहूँगा, आप थोड़ा सा अपने ध्यान दें। और कई बार क्या होता है कि अगर आप जब रिपोर्टिंग करते हैं तो कई तरह की दिक्कतें आती हैं। कई ऐसे लोग भी होते हैं जो आपसे बोलते हैं भैया आप गलत हो, आप फेक हो, ये है। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आप गलत हो या सही हो। अगर आपको पता नहीं होगा तो आपको कोई भी बोल जाएगा, बच्चा बोल के चला जाएगा भैया आप गलत हो, आप कहोगे अरे भैया मैं गलत हूँ, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि आप सही हो या गलत हो। अगर आपको पता है सही है तो आपको कहीं भी कोई भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों आज की हम वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। अगर आपको कोई दिक्कत आती है तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। धन्यवाद।